हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएँगे आलू गोभी की रेसिपी, वो भी बिल्कुल ढाबा स्टाइल, जिस तरीके से ढाबे पे मिलती है या आपको शादियों में मिलती है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ली है एक फूल गोभी, इसको मैंने काट लिया है। क्योंकि ये ढाबा स्टाइल है तो इसको हम डीप फ्राई करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ऑयल के अंदर ऐड की है गोभी, और जब गोभी पे कुछ इस तरीके से कलर आ जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। और उसके बाद हम इसमें आलू को भी फ्राई करेंगे। आलू को मैंने लेंथ वाइज कट किया है। अब हमने यहाँ पे ली है एक कढ़ाई, इसके अंदर हमने ऐड किया है ऑयल। ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे मोटी इलायची, लौंग और काली मिर्च। इसे 10 से 15 सेकंड के लिए हम भून लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे जीरा और साथ ही में हींग। जब ये दोनों चीज़ें अच्छे से भुन जाएगी तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे चॉप की हुई अनियन और हरी मिर्च। और जब हमारी प्याज पिंकिश टोन तक भुन जाएगी तो उसी टाइम पर हम इसके अंदर ऐड करेंगे चॉप किया हुआ अदरक। इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे और जब हमारी प्याज पूरे तरीके से भुन जाएगी तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे कद्दूकस किए हुए टमाटर और साथ में ऐड करेंगे पानी और नमक। इस मिक्सचर को हम घी रिलीज़ होने तक पकाएँगे। तब तक हम यहाँ पे ले लेते हैं कटोरी में दही। इसको अच्छी तरीके से फेंट लेते हैं। इसके अंदर ऐड करते हैं लाल मिर्च, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, अमचूर पाउडर, गरम मसाला और साथ ही में हल्दी। इसको हम अच्छी तरीके से फेंट लेंगे और हमें जो ये दही लेनी है ये रूम टेम्परेचर पर लेनी है, क्योंकि इसको हम अपनी ग्रेवी में ऐड करेंगे। अगर ये ठंडी होगी तो ये फट जाएगी। अब देखिए हमारा जो मिक्सचर है बिल्कुल रेडी है, इसने घी रिलीज़ कर दिया है। इसी पॉइंट पे हम इसके अंदर ऐड करेंगे दही का मिक्सचर और जब आप दही का मिक्सचर ऐड करें तो उस टाइम पर आप गैस बंद कर दें। इसको अच्छे तरीके से मिला लें और उसके बाद घी छूटने तक इसको पकाएं। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे हमारी फ्राई की हुई गोभी और आलू। इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसको सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए हम पकाएंगे और इसको धनिया पत्ती के साथ हम सर्व करेंगे और हमारी आलू गोभी की सब्ज़ी ढाबा स्टाइल बिल्कुल रेडी है।